नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SAHITya JYOTI में। आज की इस वीडियो में हम लोग रामवृक्ष बेनीपुरी द्वारा रचित सुभान खाँ पाठ के प्रश्न उत्तर को देखेंगे। इससे पहले वाली वीडियो में हम लोगों ने इसी पाठ के सारांश एवं बहुविकल्पी प्रश्न को देखा था और आज की इस वीडियो में हम लोग इस पाठ से संबंधित लघुत्तरीय प्रश्न, बोधमूलक प्रश्न एवं भाषा बोध से संबंधित प्रश्न को देखेंगे। तो यदि आपने पहले वाली वीडियो को नहीं देखा है तो अवश्य देख लें और फिर उसके बाद इस वीडियो को देखें ताकि आप इस पाठ को अच्छे से समझ सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। सर्वप्रथम लघुत्तरीय प्रश्न। तो पहला प्रश्न आप सभी के सामने आ चुका है कि सुभान खाँ का घर किसका अखाड़ा था? उत्तर देखिए, सुभान खाँ का घर बच्चों का अखाड़ा था। ठीक है, दूसरा प्रश्न देखते हैं, मजदूरी के विषय में सुभान खाँ की क्या राय थी, यानी कि उनका क्या विचार था, वह मजदूरी के बारे में क्या सोचते थे? उत्तर देखिए, सुभान खाँ मजदूरी को अपना पवित्र कर्तव्य मानते थे, यानी वे इसे एक अच्छा कर्म, पवित्र कर्म समझते थे। तीसरे प्रश्न को देखते हैं, लेखक के मामा और सुभान दादा अपने किन पर्वों पर्वों यानी त्योहार पर एक दूसरे को नहीं भूलते थे, नहीं भूलते थे? तो देखिए, लेखक के मामा होली दिवाली पर एवं सुभान दादा ईद बकरीद में एक दूसरे को नहीं भूलते थे। चौथे प्रश्न की तरफ चलते हैं, लेखक के सौगात मांगने पर, सौगात यानी उपहार, लेखक के सौगात मांगने पर सुभान दादा ने क्या कहा था? उत्तर देखिए, लेखक के सौगात मांगने पर सुभान दादा ने खजूर और छुआरे लाने का वादा किया था। कहा था कि जब मैं हज की यात्रा पे जाऊंगा तो वहां पर से जब लौटूंगा तो आपके लिए खजूर और छुहारे लेकर आऊंगा। ये बात सुभान दादा ने कही थी। पांचवा प्रश्न देखिए, सुभान दादा पश्चिम दिशा की ओर मुंह करके नमाज क्यों पढ़ते थे? उत्तर देखिए, कुरान के अनुसार इस्लाम धर्म के रसूल पश्चिम दिशा की ओर से ही आए थे तथा उसी ओर इस्लाम का सबसे बड़ा तीर्थ स्थल मक्का है, यानी कि पश्चिम दिशा की ओर। अतः सुभान दादा पश्चिम की ओर मुंह करके नमाज पढ़ते थे। तो यहाँ पर ये लघुत्तरीय प्रश्न समाप्त हुआ। आइए अब इस पाठ से संबंधित बोधमूलक प्रश्न को देखते हैं। पहला बोधमूलक प्रश्न, सुभान दादा कर्ज के पैसे से क्यों नहीं जाना चाहते थे?
उत्तर देखिए, इस्लाम और कुरान के अनुसार कर्ज लेना गुनाह है। कर्ज लेने और देने वाले को सवाब यानी कि पुण्य नहीं मिलता। जो कर्ज लेता या देता है उसे पुण्य यानी कि सवाब नहीं मिलता है। सुभान दादा जियारत, जियारत यानी तीर्थ स्थान जो मक्का है वहां पर जाना चाहते थे। वहां जाने का मूल उद्देश्य पुण्य लाभ प्राप्त करना था, लेकिन कर्ज लेकर जियारत पर अल्लाह की नजर में पाप ही होगा। यानी कि अगर कोई कर्ज लेकर जियारत करेगा, तीर्थ स्थान पर जाएगा, तो उसे अल्लाह पाप के रूप में देखेंगे। अतः कर्ज लेकर जियारत नहीं जाना चाहते थे सुभान दादा, इसीलिए कर्ज लेकर जो है वो जियारत पर नहीं जाना चाहते। आगे के प्रश्न को देखते हैं, दूसरे प्रश्न को। सुभान दादा का क्या अरमान था? अरमान यानी क्या इच्छा थी, ठीक है। सुभान दादा की क्या क्या अरमान था, वह कैसे पूर्ण हुआ? तो यहाँ पर देखिए दो प्रश्न है, एक ही प्रश्न के भीतर दो प्रश्न है। पहला प्रश्न सुभान दादा का क्या अरमान था और दूसरा कि वह इच्छा कैसे पूर्ण हुई, वह कैसे पूरा हुआ। तो उत्तर देखिए, सुभान दादा का अरमान गांव में एक मस्जिद बनाने की थी, लेकिन आर्थिक तंगी यानी कि पैसे रुपए की कमी के कारण वे मस्जिद बनाने के अपने अरमान को पूरा करने में असमर्थ थे। इसके बावजूद जीवन में मेहनत और पुण्य कर्म से वे कभी पीछे नहीं रहे। यही कारण था कि धीरे धीरे उनकी जो घर की आर्थिक स्थिति थी वो सुधर गई। इसके अलावा उन्होंने अपने बेटे को सही शिक्षा और ज्ञान भी दिया, जिसके कारण उन्होंने खूब मेहनत किया और परिवार की आर्थिक स्थिति मजबूत किया। और इस प्रकार जब आर्थिक स्थिति मजबूत हो गई तब सुभान दादा के मेहनत और पुण्य कर्म ने मस्जिद बनाने के लिए, माने मस्जिद बनाने का जो उनका अरमान था वो पूरा हो गया। तो आप समझ सकते हैं सुभान दादा का अरमान जो था वो मस्जिद बनाने का था, लेकिन आर्थिक तंगी के कारण वो उसे बना नहीं पा रहे थे, परंतु उन्होंने काफी मेहनत की और उसके बाद बाद में वे उस मस्जिद को बना पाए। आइए आगे के प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर तीन, इस पाठ की किन घटनाओं से सांप्रदायिक एकता यानी कि हिंदू मुस्लिम एकता का पता चलता है? ऐसी कौन कौन सी घटना इस पाठ में बताई गई है जिससे ये पता चलता है कि यह यहाँ पर हिंदू मुस्लिम एकता है? तो आइए देखते हैं। सुभान दादा और लेखक का परिवार अलग अलग धर्मों से जुड़े थे, इसके बावजूद लोग परि, दोनों परिवारों की घनिष्ठता थी। यानी कि लेखक का परिवार और सुभान दादा का परिवार जो था वो अलग अलग धर्मों का था, फिर भी उनमें आपस में घनिष्ठता थी, जो कि सांप्रदायिक एकता का सबसे बड़ा उदाहरण है। सुभान दादा जब हज जाते हैं तो वर्षों बाद भी लेखक से किए अपने वादे को नहीं भूलते और उनके लिए छुहारे लेकर आते हैं। इसके अलावा सुभान दादा जब मस्जिद का निर्माण करते हैं और उसका उद्घाटन करते हैं तो सभी हिंदुओं को आमंत्रित करते हैं यानी बुलाते हैं और उनका स्वागत सत्कार करते हैं, जो कि सांप्रदायिक एकता को दिखलाता है।
इसके अलावा लेखक का परिवार होली दिवाली में और सुभान दादा का परिवार जो है ईद बकरीद में एक दूसरे को आमंत्रित करना, निमंत्रण देना कभी नहीं भूलता था। तो ये इस पाठ में आए हुए दो चार घटनाएं हैं जिससे पता चलता है कि इस पाठ में हिंदू मुस्लिम सांप्रदायिक एकता को दिखलाया गया है। आगे के प्रश्न को देखते हैं। सुभान दादा ने हिंदुओं का सत्कार कैसे किया? तो उत्तर देखिए, सुभान दादा ने मस्जिद के उद्घाटन के समय किसी भी प्रकार का भेदभाव ना रखते हुए हिंदुओं को भी समारोह में प्रेम से आमंत्रित किया। आयोजन में बुलाए गए हिंदुओं के लिए उन्होंने अलग से हलवाई रखकर तरह तरह की मिठाइयाँ बनवाई। सभी को बहुत ही भाईचारे के साथ मिठाइयाँ परोसी। इसके अलावा उन्होंने खाना खत्म हो जाने के बाद पान इलायची का भी प्रबंध किया। उनकी उनकी जो मेहमान नवाजी थी इतनी दमदार थी कि लोग भूल नहीं पाए, यानी उन्होंने काफी अच्छे से लोगों की खातिरदारी की थी। आइए अब इस पाठ का प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला प्रश्न जो है वो सुभान दादा का चरित्र चित्रण संक्षेप में लिखे, यानी कि सुभान दादा का चरित्र कैसा है यह बतलाइए। तो देखिए, सुभान दादा का जो चरित्र है वो मानवीय आदर्श का उत्कृष्ट रूप है। सुभान दादा जो है वो एक मेहनतकश मजदूर है, मेहनत को ही वे अपना पुण्य समझते हैं, अल्लाह को स्मरण करना भी अपना पवित्र कर्तव्य समझते हैं और सांप्रदायिक एकता और सामंजस्य के पुजारी हैं। वे सभी धर्मों के लोगों का आदर करते हैं और बच्चों के साथ तो उनका गहरा अतिशय लगाव है। लेखक का धर्म और उनका धर्म अलग है, परंतु फिर भी वर्षों के बाद जब वे हज से लौटते हैं तो लेखक के लिए छुहारे लाना नहीं भूलते। तो हम कह सकते हैं कि कुल मिलाकर सुभान दादा के चरित्र में हमें धर्म, श्रम निष्ठा यानी कि मेहनत के प्रति निष्ठा, कर्म निष्ठा, धर्म निष्ठा, प्रेम, दया, ईमानदारी, सामाजिक जुड़ाव, धार्मिक सद्भाव आदि जैसे गुण हमें दिखलाई देते हैं। ये जो रचना है ये मुख्य रूप से एक चरित्र प्रधान रचना है जिसमें सुभान खाँ के चरित्र के माध्यम से हिंदू मुस्लिम एकता को दर्शाया गया है। ठीक है, आइए अब इस पाठ से संबंधित जो भाषा बोध के प्रश्न है यानी व्याकरण संबंधी प्रश्न है हम उसे देखते हैं। तो पहला वाला प्रश्न देखिए जिसमें कहा गया है कि निम्नलिखित शब्दों का संधि विच्छेद कर संधि का नाम लिखिए। ठीक है, तो यहाँ पर हमें संधि विच्छेद करना है। ध्यान रखिए यहाँ पर केवल मैं आपको संधि विच्छेद करके बता रही हूँ, संधि विच्छेद के नियमों को नहीं बता रही हूँ। वह व्याकरण के अंश में जा रहा है। जब हम व्याकरण संबंधी कक्षा करेंगे तो वहां पर हम इसे पूरे नियम के साथ सीखेंगे। यहाँ पर हम केवल संधि विच्छेद कर रहे हैं जो पाठ में आया है वह। तो जो सबसे पहला है वो है संसार। पहला शब्द है हमारा संसार। का संधि विच्छेद करेंगे तो क्या होगा? सम प्लस सार। कौन सा संधि होगा? व्यंजन संधि। ठीक, व्यंजन संधि। ठीक है, दूसरा शब्द है पवित्र। तो पवित्र का पो प्लस इत्र, यहाँ पर कौन सा संधि होगा? स्वर संधि। संधि किसे कहते हैं, संधि कितने प्रकार के होते हैं, कहाँ पर स्वर संधि होता है, कहाँ पर विसर्ग संधि होता है, व्यंजन संधि होता है, यह पूर्णतः व्याकरणिक नियमों के भीतर आता है, जो कि यहाँ पर मैं आपको पूर्ण रूप से नहीं बता रही हूँ। वह जब हम लोग व्याकरण की कक्षा करेंगे तब सीखेंगे। यहाँ पर हम लोग केवल पाठ आधारित व्याकरण को कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद हमारा तीसरा शब्द है शिष्टाचार। तो क्या क्या होगा? शिष्ट प्लस आचार। कौन सी संधि होगी? यहाँ पर आपका है स्वर संधि, स्वर संधि। के बाद का शब्द है आनंद तिरेक, आनंदा तिरेक, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा? आनंद प्लस अतिरेक, कौन सा संधि होगा? स्वर संधि, ठीक है। इसके बाद का शब्द है सज्जनता, सज्जनता, इसका हम लोग संधि विच्छेद करेंगे, सत प्लस जनता, कौन सा संधि होगा? व्यंजन संधि, व्यंजन संधि। इसके बाद का शब्द है सत्कार, सत्कार, यहाँ पर भी सत प्लस कार, व्यंजन संधि। और इसके बाद उद्घाटन, आखिरी शब्द है हमारा उद्घाटन। तो इसका हम लोग करेंगे उत प्लस घाटन, घाटन। तो यहाँ पर कौन सा संधि होगा? व्यंजन संधि, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने जो व्याकरण से संबंधित है उसे थोड़ा बहुत बतला दिया है आप लोगों को। इसके बाद देखिए, इसके बाद जो हमारा दूसरा नंबर है वो है सामासिक पदों का समास विग्रह कर समास का नाम लिखिए। यानी कि यहाँ पर जो सामासिक पद है उनका हमें समास विग्रह करना है, साथ ही साथ समास का नाम भी बताना है। तो पहला है यहाँ पर दाढ़ी मूछ, ठीक है, इसका क्या होगा? दाढ़ी और मूछ, दाढ़ी और मूछ। यहाँ पर हम लोग विग्रह कर रहे हैं, ठीक है, दाढ़ी और मूछ कौन सा होगा? द्वंद्व समास, ठीक है। इसी तरीके से पूरब पश्चिम का भी देखिए, पूरब पश्चिम क्या होगा? पूरब और पश्चिम, कौन सा समास होगा? द्वंद्व समास। जहां पर बीच में और लगता है, जहां पर दोनों पद समान होते हैं और बीच में और लगता है, वहां पर द्वंद्व समास होता है, ठीक है। इसी के साथ और देखिए हम लोग तीसरा वाला जो है वो है भाव विभोर, भाव विभोर, इसका विग्रह हम लोग करेंगे। इसका विग्रह क्या होगा? भाव से विभोर, भाव से विभोर। इसका क्या होगा आप लोग का? तत्पुरुष समास, तत्पुरुष समास। इसके बाद का शब्द है बड़ी बड़ी, ठीक है, एक सेकंड। तो इसके बाद का जो शब्द है वो है बड़ी बड़ी। तो यहाँ पर बड़ी बड़ी शब्द का क्या हुआ है? द्विरुक्ति हुआ है, यानी कि दो बार दोहराया गया है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे बड़ी शब्द की द्विरुक्ति, द्विरुक्ति। कौन सा समास होगा यहाँ पर आपका? अव्ययी भाव, अव्ययी भाव समास, ठीक है। इसके बाद रस भरी, रस भरी का क्या होगा? रस से भरी, रस से भरी, कौन सा समास होगा? तत्पुरुष समास, तत्पुरुष समास, ठीक है। और इसके बाद आखिर वाला हमारा लाल छड़िया, तो इसका क्या होगा? लाल है जो छड़िया, लाल है जो छड़िया कौन सा समास होगा? यहाँ पर आपका कर्मधारय समास होगा, कर्मधारय समास। ठीक है, मैं यहाँ नीचे लिख देती हूँ कर्मधारय समास। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा सामासिक पद का विग्रह भी हो गया। आइए अब हम लोग देखते हैं निम्नलिखित शब्दों के, आप इसे रोककर भी लिख सकते हैं। इसके बाद हमारा है तीसरा नंबर प्रश्न, निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखिए। यानी कि यहाँ पर पर्यायवाची शब्द लिखना है। सबसे पहला शब्द है अरमान। अरमान का क्या होगा? चाहत या चाह, इच्छा, अभिलाषा, अभिलाषा, और भी हो सकता है जैसे कि कामना, है ना, कामना कर सकते हो आप, या फिर हसरत भी हो सकता है। ठीक है, इसके बाद मैं यहाँ पर आपको तीन ही बता रही हूँ, आप चाहे तो और भी लिख सकते हैं, जो मैं बोली वो आप लिख भी सकते हो। इसके बाद दूसरा शब्द है हमारा मुल्क। मुल्क का क्या होगा? देश, वन, राष्ट्र। ठीक है, इसके बाद हमारा तीसरा शब्द है नूर। तीसरा शब्द है हमारा नूर। नूर का क्या है? नूर का जो हमारा पर्यायवाची शब्द है वो है चमक, रोशनी, चमक, रोशनी। इसके अलावा आप प्रकाश भी लिख सकते हो, प्रकाश। ठीक है, इसके बाद का जो शब्द है वो है हमारा तकदीर। तकदीर, तकदीर का क्या होगा? किस्मत, भाग्य, भाग्य, किस्मत, नसीब। इसके बाद का शब्द हमारा है सौगात। सौगात, सौगात शब्द का भेंट, उपहार, भेंट, उपहार, ठीक है, इसके बाद हमारा जो शब्द है वो है पेड़। पेड़ शब्द का वृक्ष। ये तो आप बहुत आसानी से कर लोगे, ये तो आपको मतलब क्लास फाइव से ही पढ़ रहे हो, है ना। वृक्ष, वेटप, पादप, गांच, तो ये आप बहुत आसानी से कर लोगे, आपको बचपन से ही आप पढ़ते आ रहे हो, आपको अच्छे से पता है। और हमारा आखिरी शब्द है बगीचे। तो हमारा पर्यायवाची शब्द का आखिरी शब्द है वो है बगीचे। बगीचे का आप लिख सकते हो उपवन, बाग, के अलावा बगिया, बगिया, ठीक है, कानन। ये आपके कुछ पर्यायवाची शब्द हैं। आइए आगे हम देखते हैं हमारा चौथा नंबर, निम्नलिखित उर्दू शब्दों के, तो ये उर्दू शब्द दिए गए हैं, ये हिंदी अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। आइए हम लोग देखते हैं। तो यहाँ सबसे पहला शब्द है पैक। ये एक उर्दू शब्द है, इसका हिंदी अर्थ क्या होता है? इसका हिंदी अर्थ होता है तजिए की परिक्रमा करना। ठीक है, जो तजिया होता है, तजिए की परिक्रमा परिक्रमा करना। अब इसके बाद इसका वाक्य प्रयोग करना है, तो आप अपने हिसाब से भी इसका वाक्य प्रयोग कर सकते हैं, जैसे कि आ, मन्नत पूरी होने पर हमने पैक की यात्रा की। ठीक है, इस तरीके से आप कुछ भी लिख सकते हो। मैं यहाँ पर केवल आपको उर्दू अर्थ और हिंदी अर्थ बता दे रही हूँ, वाक्य प्रयोग आप स्वयं करें तो वह आपको सीखने में ज़्यादा मदद करेगी। ठीक है, इसके अलावा दूसरा शब्द है तस्बीह। तस्बीह शब्द का अर्थ क्या होता है? माला। तो आप इसका क्या लिख सकते हैं? साधु संत माला जपते हैं, या साधु संत तस्बीह तो नहीं होगा, माला ही कर सकते हैं आप कि साधु संत, वाक्य प्रयोग क्या कर सकते हैं हम लोग? साधु संत माला जपते हैं। ठीक है, इसके बाद तीसरा शब्द है हमारा रसूल। रसूल, रसूल शब्द का अर्थ क्या होता है? रसूल किनको कहते हैं? पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब को। तो यहाँ पर रसूल शब्द का क्या अर्थ है? रसूल किसको कहते हैं? पैगंबर हजरत, हजरत मोहम्मद।
ठीक है, उन्हीं को रसूल कहा जाता है। तो आप यहाँ पर क्या लिख सकते हो, लिख सकते हैं आप कि पैगंबर हजरत मोहम्मद इस्लाम धर्म के प्रवर्तक हैं, यानी उन्होंने इस्लाम धर्म को शुरू किया है। मैं बता रही हूँ, ये आप लोग लिख लीजिएगा, पैगंबर हजरत मोहम्मद इस्लाम धर्म के प्रवर्तक हैं। ये आप वाक्य प्रयोग कर सकते हो। इसके बाद देखिए जो शब्द है वो है पेशानी। पेशानी, पेशानी का अर्थ होता है माथा। मा मैं फिर से लिख दे रही हूँ, माथा। सुभान खाँ की ललाट चमक रही थी या सुभान खाँ का माथा चमक रहा था। इस तरह कुछ भी आप बना सकते हो। और उसके बाद का शब्द है, यहाँ पर मैं वाक्य प्रयोग नहीं कर रही हूँ, आप स्वयं करें तो आप ज्यादा सीख पाएंगे, मैं केवल आपको अर्थ बता दे रही हूँ। उम्र दराज, उम्र दराज का अर्थ क्या होता है? लंबी आयु। आखिर इसके बाद का जो शब्द है वो है नूरानी। नूरानी यानी चमकदार, चमकदार। और इसके बाद का शब्द है मुकर्रर। इसके बाद का जो शब्द है वो है आपका मुकर्रर। ठीक है, आइए हम लोग लिख लेते हैं। आखिरी शब्द जो है हमारा मुकर्रर। मुकर्रर शब्द का अर्थ होता है निश्चित करना, किसी चीज को मुकर्रर करना। ठीक है, मैंने परीक्षा की तारीख, मेरी परीक्षा की तारीख निश्चित हो गई है। इसका वाक्य प्रयोग क्या बना सकते हैं? मेरी परीक्षा, आप कुछ भी बना सकते हो, मैं बस ऐसे ही जस्ट आपको बता रही हूँ एक उदाहरण के लिए, ताकि आप जो वाक्य बनाओ उसको बना पाओ खुद से। परीक्षा, मेरी परीक्षा की तारीख निश्चित हो गई। तो इस तरीके से आप वाक्य प्रयोग कर सकते हो। तो इस पाठ से संबंधित जो भाषा बोध के प्रश्न है उसे भी हम लोगों ने कर लिया है। तो आप दोनों वीडियो को अवश्य देखें। पहली वीडियो जिसमें हम लोगों ने पाठ का सारांश और लघु बहुविकल्पी प्रश्न किया है, और इस दूसरे वीडियो में हमने इस पाठ के पूरे ही प्रश्न, लघुत्तरीय, बोधमूलक और भाषा बोध प्रश्न को किया है। तो इस तरह आपका यह जो पाठ है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो आशा है कि आपके लिए यह वीडियो बहुत ही उपयोगी होगी और आपको अवश्य अच्छी लगी होगी। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद।